खुले में श्रोच करने पर साथ गिरफ़तार बिजली का केनेक्शन भी कटा जैपुर जे अनेन, राजस्थान के भिलवाणा जिले में पुलिस ने उपखंड अधिकारी की सूचना पर साथ लोगों को खुले में श्रोच करने पर गिरफ़तार कर लिया जहाजपुर तहसील के उपखंड अधिकारी करतार सिंग शुक्रवार सुबह गाउं के दोरे पर निकले थे इस दोरान कई लोग खुले में श्रोच करते हुए नजर आये उन्होंने पुलिस को बुलाया, पुलिस ने साथ लोगों गिरफ़तार कर लिया आरोपियों को कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें 10 रंड 10,000 के जमानती मुझलके और 15 दिन में शौचालया बन्वाने के आधेश पर रिहा कर दिया गया उपखंडा दिकारी ने बताया कि खुले में श्रोच करने वाले कुछ लोगों के घरों के बिजली के कनेक्शन कटवाए गए हैं उई थी बड़ी गिरफतारी इस क्रम में सीता मड़ी में स्वतंत रता दिवस के अफसर पर खुले में श्रोच से मुक्त खोशित करने के लिए ऑपरेशन ओडी एफ चलाया जा रहा है अभ्यान के तहट खुले में श्रोच करते लोगों को पकड़ा जा रहा है ऑपरेशन के पाँचवे दिन शुक्रवार को प्रशासन की टीम ने अलग अलग इलाकों में खुले में श्रोच करते चारानवे लोगों को हिरासत में ले लिया इन में से 92 लोगों को पियार बोन्ड़ा पर मुक्त कर दिया गया